नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी शोल्डर और आरोमल के बारे में। जैसे आप लोग कमेंट कर रहे हैं कि आरोमल की कटिंग आप कम करते हैं, तो देखिए यहाँ पे जैसे हम कटिंग करते हैं तो जब हम कस्टमर को ब्लाउज पहनाते हैं तो उसका ब्लाउज एकदम फिट बैठता है। आप लोगों को अगर लग रहा है कि मेरा आरोमल छोटा है, आपने जैसे कटिंग की तो आपको लगा है कि ये छोटा है, तो आप प्लीज उसको बाजू को निकालें और दोबारा से थोड़ा सा कटिंग करें, फिर उसको जोड़ें। जब भी आपको लगे कि हमारा गला छोटा है तो आपको पाइपिंग को उधेड़ना है, फिर उसको बड़ा करना है, फिर पाइपिंग को लगाना है। तो देखिए थोड़ा बहुत तो आपको मेहनत करना ही पड़ेगा, क्योंकि यही एक तरीका है हमें छोटे गले को बड़ा कैसे बनाना है। आरोमल अगर हमारा टाइट हो रहा है तो उसको भी हम बड़ा कर सकते हैं। और जहां तलक है वहां तलक मैं पूरे ब्लाउज की जब कटिंग और स्टिचिंग करती हूँ तो जैसे मैं आपको काट के बताती हूँ उसी तरीके से मैं उसकी स्टिचिंग करके कस्टमर का ब्लाउज है उसको हम पहना के देखते हैं कि इसकी फिटिंग कैसी आई है। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको आरोमल के ही बारे में बताऊंगी। तो देखिए यहाँ पे जैसे हमारा ये पीछे का पल्लर पहले जैसे हम काटेंगे तो उसमें मैं आपको समझाऊंगी। अब आरोमल भी देखिए हमें चेस्ट के हिसाब से लेना है। तो यहाँ पे देखिए हमारा एक कपड़ा डबल है, तो सबसे पहले हम पीछे का काटेंगे। तो ये देखिए जैसे हमने लंबाई भी हम अपने हिसाब से लेते हैं, जैसे किसी को 12 इंच का पसंद है, किसी को 13 इंच की लंबाई पसंद है, किसी को 14 इंच की, किसी को 15 इंच की। तो लंबाई भी आपको अपने हिसाब से लेनी है। और वैसे एक सिंपल तरीका है वो 14 इंच की लंबाई होनी चाहिए ब्लाउज में। तो यहाँ पे देखिए हम 15 इंच पे एक निशान लगा लेंगे, ये हमारी लंबाई हो गई। अब देखिए शोल्डर हम जैसे छोटा गला बना रहे हैं तो उसके लिए हम 6 इंच के शोल्डर लेंगे। अगर हम गला बड़ा बनाएंगे तो उसके लिए हम शोल्डर लेंगे 5 इंच। तो जैसे हम 32 चेस्ट का बना रहे हैं तो यहाँ पे हम 8 इंच पे ये निशान लगाएंगे। तो देखिए 32 चेस्ट वालों के लिए हम आरोमल लेंगे, बोलेंगे 5.5 इंच। तो वैसे तो मैं आपको एक आसान और सरल तरीका बताऊं, आप एक ही ब्लाउज की कटिंग करते हैं तो आप एक ही ब्लाउज को ध्यान से देखें। जब हम 32 चेस्ट का ब्लाउज बनाते हैं तो उसमें हम 5.5 इंच के आरोमल लेते हैं। और यहाँ पे जैसे हम डीप गला बनाएंगे ना तो यहाँ पे 5 इंच के शोल्डर लेंगे। अगर हम नॉर्मल गला बना रहे हैं, जैसे पीछे का छोटा बना रहे हैं 6 इंच का, जो बड़े जो उम्र के ज्यादा होते हैं ना उनका हम बनाते हैं, तो जैसे वो लोग बोलते हैं कि मेरा पीछे का गला ना 8 इंच का रखना, 7 इंच का रखना, तो हम यहाँ पे शोल्डर लेंगे, बोलेंगे हम 5.5 इंच, क्योंकि इसका जो गला है वो छोटा है, 8 इंच 7 इंच गला छोटा है पीछे का, तो ये फैलेगा नहीं। और जब बड़ा गला बनाते हैं वो फैलता है, उसके हिसाब से हमें 5 इंच के यहाँ पे शोल्डर रखने हैं। आरोमल हम यहाँ पे 5.5 इंच के रखेंगे। अगर हम यहाँ पे 6 इंच के आरोमल रखेंगे फिर यहाँ पे झोल आएगी, यहाँ पे नीचे की साइड यहाँ पे फिर देखिए झोल आती है।
यहाँ पे झोल आती है, तो आपको ये गलती नहीं करनी है। अगर हाँ, अगर आप 36 या 38 चेस्ट का बना रहे हैं तो आप यहाँ पे 6 इंच के आरोमल लेंगे। और शोल्डर तो जैसे मैंने आपको बताया, इसमें हमें कुछ कम ज़्यादा नहीं करना है। जब डीप गला बनाएंगे तो हम यहाँ पे 5 इंच के भी शोल्डर ले सकते हैं, 5.5 इंच के भी ले सकते हैं, वो चेस्ट के हिसाब से लेते हैं। हर साइज के ब्लाउज में मैंने अलग अलग तरीके से बताया है कि जब आप डीप गला बना रहे हैं तो उसके शोल्डर आपको कम लेने हैं। तो यहाँ पे देखिए, जैसे आप लोग गहराई की बात कर रहे हैं कि गहराई आप कम ले रहे हैं, तो देखिए गहराई जैसे भी लेते हैं, जैसे मैं ब्लाउज को बनाती हूँ ना तो मुझे पता है कि हमें कैसे गहराई लेनी है। तो यहाँ पे देखिए, जैसे हमने आगे और पीछे के दोनों पल्ला ले लिए, चेस्ट कितनी भी हो वो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। तो यहाँ पे फिर भी मैं आपको बता दूं कितना है, ये है हमारा 19 इंच की चौड़ाई है, तो इसको हम 36 इंच का भी बना सकते हैं। देखिए 18 इंच पे 34 इंच का भी बना सकते हैं, 16 इंच का भी बना सकते हैं, और यहाँ पे 30 इंच का भी बना सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे जो गुंजाइश है तो जब 30 इंच का बनाएंगे तो 2-2 इंच पे सिलाई लगा देंगे फिटिंग की। अगर हम 34 इंच का बनाएंगे तो 1-1 इंच पे सिलाई लगा देंगे, 36 इंच का बनाएंगे तो हम आधा आधा इंच पे सिलाई लगा देंगे। तो ये आगे और पीछे के पल्लर है। अब इसके बाद आपको देखिए क्या करना है, एक पल्लर को छोटा बड़ा करना है इस तरीके से, ये जरूरी है। आगे का पल्लर थोड़ा बड़ा होना चाहिए, 1.5 इंच। अगर आपके पास कपड़ा कम है तो 1 इंच बड़ा ले ले। मैं ऐसे नहीं बोल रही हूँ कि हाँ आपको 1 इंच बड़ा लेना है या 1.5 इंच बड़ा लेना है। अगर आपका कपड़ा लंबाई में कम है तो आप 1 इंच भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने इसको ऐसे करके 4 पल्लर कर लिए। यहाँ पे आपको देखना है, ये खुली वाली साइड है, जो ये 4 पल्लर है वो खुली वाली साइड है, जो बंद है वो हमारा यहाँ पे आएगा गला। तो देखिए यहाँ पे हम एकदम सिंपल तरीका 5 इंच के शोल्डर ले रहे हैं, तो हम डीप गला बना रहे हैं। अब यहाँ पे हमें चेस्ट के हिसाब से आरोमल लेनी है। 32 चेस्ट है तो 5.5 इंच के आरोमल हमारे ए आ जाएंगे इस तरीके से। गले की चौड़ाई जो नए लोग हैं वो 2 इंच की लें। अगर हाँ आप गले को अच्छे से बना लेते हैं तो आप यहाँ पे 2.5 इंच की चौड़ाई भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपल गला जैसे आगे का 6 इंच का रहेगा हमारा, अगर आप चाहें तो 6.5 इंच का भी काट सकते हैं, लेकिन मैं आपको 6 इंच का ही बताऊंगी। जो नए लोग हैं वो 6 इंच का ही काटें, क्योंकि काटने के बाद क्या है गला फैलता है। तो यहाँ पे देखिए बंद है और ये हमारा खुला वाला साइड है, तो पहले हमें इसी तरीके से कटिंग करना है। तो देखिए जैसे मैंने यहाँ पे अभी 32 चेस्ट का निशान लगा दिया आपको, 34 में भी आप इसी तरीके से ले सकते हैं। इस तरीके से बताओ, जैसे हमने एक सिंपल डीप गला बना रहे हैं तो 5 इंच के हमने शोल्डर लिए, 6 इंच के लेंगे हम यहाँ पे आरोमल। ये आपको 40 तलक चलेगा। 40 चेस्ट का भी बनाएंगे ना तो भी इसी तरीके से बनाना है। 38 का बनाएंगे तो भी आपको 6 इंच के आरोमल लेने हैं। गले की चौड़ाई हम 2 इंच और गले की लंबाई हम यहाँ पे 6 इंच, जो बंद वाली साइड है वहाँ पे हम गले का कटिंग करेंगे।
तो इस तरीके से गला। हाँ, अगर आप गहराई की बात करें तो देखिए यहाँ पे हमने एक चौखूटा निशान बनाया है। उसके बाद यहाँ पे हमने आधा इंच की दूरी रखी है और यहाँ पे हमने गोलाई का निशान लगा दिया। अब मुझे नहीं पता है आपने कैसे निशान लगाया, लेकिन इसी तरीके से हम निशान लगाते हैं और इसी तरीके से हम इसकी स्टिचिंग भी करेंगे और कस्टमर को पहना के भी देखेंगे। तो आपको इस तरीके से गहराई देनी है। देखिए आधा इंच की दूरी है यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे जैसे हमने पाँच इंच के शोल्डर लिए हैं, तो देखिए आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप डीप गला बनाएं तो पाँच इंच के शोल्डर लेके आप कटिंग कर सकते हैं। हाँ, अगर आप यहाँ पे चालीस चेस्ट का बना रहे हैं तो साढ़े पाँच इंच के शोल्डर रखें, और अगर आप बत्तीस, चौंतीस या तीस चेस्ट का बना रहे हैं तो यहाँ पे आपको पाँच इंच के शोल्डर लेने हैं। आरोमल आपको देखिए जैसे बत्तीस चेस्ट का बनाएंगे तो साढ़े पाँच इंच के आरोमल रखने हैं इस तरीके से, साढ़े पाँच इंच, साढ़े पाँच इंच के आरोमल आप बत्तीस, इकतीस, चौंतीस और तीस चेस्ट में आपको साढ़े पाँच इंच के आरोमल रखने हैं। हाँ, छह इंच के आरोमल आप जब लेंगे जब चालीस चेस्ट का ब्लाउज बना रहे हैं, आप अड़तीस चेस्ट का बनाएंगे या छत्तीस चेस्ट का या पैंतीस चेस्ट का। देखिए इसमें कुछ नहीं है, बस आधा इंच का ही फर्क है, तो इसका आपको ध्यान रखना है। और देखिए छोटी छोटी जो आप गलतियां कर रहे हैं तो आप एक तरीके से उसमें आप सबक सीख रहे हैं कि अगर हम इस तरीके से आरोमल को ले रहे हैं तो वो थोड़ा टाइट हो रहा है, तो उसको आप बाजू को निकाल लें और दोबारा से थोड़ी सी कटिंग करके फिर दोबारा से लगाएं। देखिए एक दो बार में हमें ब्लाउज बनाना नहीं आता है, इसी तरीके से हमें थोड़ी मेहनत करनी है जब ही हम सीखेंगे। हाँ, एक बात और, जो बंद वाली साइड है हमारा यहाँ पे बंद होता है ना, वहाँ पे आपको गले का निशान लगाना है, और जो खुले वाले पल्लर है यहाँ पे आपको लगाना है आरोमल का। तो देखिए सबसे पहले जैसे हमने यहाँ पे आरोमल का कटिंग कर लिया, चाहे आप कितनी चेस्ट का भी बना रहे हैं, आपने ये आरोमल का कटिंग कर लिया। गले को तो आप दोबारा से बड़ा छोटा भी बना सकते हैं, इसकी लंबाई भी बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको ऐसे निकालेंगे। अब देखिए इसमें क्या है, जो हमारा छोटा पल्लर है वो हमारा पीछे का है, ये हमारा पीछे का है और ये हमारा आगे का है। तो देखिए आपको हर साइज के ब्लाउज में आधा इंच का इस तरीके से आरोमल का कटिंग करना है, जो मैं आपको हमेशा बताती हूँ। इस तरीके से आपको आधा इंच का कटिंग करना है हर साइज के ब्लाउज में, कितनी भी चेस्ट का है आपको इस तरीके से कटिंग करना करना है, क्योंकि मैं हर साइज के ब्लाउज में भी आपको बता चुकी हूँ। तो हर साइज के ब्लाउज में आपको इसी तरीके से आरोमल का कटिंग करना है। देखिए तो देखिए तीरे के बारे में तो मैंने आपको हर वीडियो में हर ब्लाउज की कटिंग में बताया, कम से कम आपको तीरे का निशान तेरह इंच पे लगाना है। तो अगर आप तेरह इंच पे निशान लगाएंगे तो वो तीरा आपका एकदम बराबर आएगा, ऊपर की साइड नहीं जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने आरोमल के बारे में तो आपको बता दिया, अब हम आपको बाजू के बारे में बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए मेरा कपड़ा ये डबल है, तो हमने यहाँ पे ये साढ़े नौ इंच की चौड़ाई है हमारे कपड़े की।
अब हमें यहाँ पे लेना है तीन इंच। तो देखिए आप लोग बोलते हैं कि कभी आप चार इंच लेते हैं, तो चार इंच भी यहाँ पे आप ले सकते हैं। तीन इंच पे भी कटिंग का निशान लगा सकते हैं और चार इंच पे भी निशान लगा सकते हैं। हमने यहाँ पे तीन इंच लेके इस तरीके से कटिंग का निशान लगाना है। तो ये बाजू भी मैं आपको हर साइज की बता रही हूँ, क्योंकि इसकी जो चौड़ाई है ना वो साढ़े नौ इंच की है। तो इस तरीके से अगर आप चौड़ाई ज़्यादा लेंगे तो आपकी बाजू छोटी भी नहीं पड़ेगी। अब यहाँ पे देखिए जैसे हमने कटिंग कर लिया, अब ये बीच का निशान आ गया। अब देखिए यहाँ पे कुछ लोग बोलते हैं कि आप आगे का जो बाजू है वो कटिंग नहीं करती हैं। तो देखिए मैं तो आपको एक आसान तरीका बता रही हूँ कि आप अगर कटिंग नहीं करेंगे तो भी आप बाजू को लगा सकती हैं, क्योंकि यहाँ पे हमने आरोमल का कटिंग कर लिया है। अगर आप ध्यान से ब्लाउज को सिल रहे हैं, आप गलतियां नहीं करेंगे तो आप इस तरीके से पहले आगे की साइड निशान लगाएं, उसके बाद आप आधा इंच यहाँ पे ऐसे कटिंग कर लें गोलाई में। आपको ध्यान रखना है कि इसको आगे की साइड ही जोड़ना है। अगर आप गलती से पीछे की साइड जोड़ देंगे तो बाजू खिंचा खिंचा सा हो जाएगा। इसलिए मैं आपको नहीं बताती हूँ कि जो नए लोग हैं तो थोड़ा कंफ्यूज हो जाएंगे कि इसको हम कैसे जोड़ें, पीछे की साइड जोड़ दिया तो गलत हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हम आपको कटिंग करके बताते हैं। इस तरीके से आपको आधा आधा इंच ऐसे। हाँ, कुछ लोगों के ज़्यादा ही झोल आती है, किसी की बॉडी अलग तरीके से होती है, किसी की बॉडी अलग तरीके से होती है। देखिए कभी-कभी आपने देखा होगा बाजू की जो चौड़ाई होती है ना, बाजू बाजू की यहाँ पे जो मोरी होती है वो ज़्यादा चौड़ी होती है, उनके ज़्यादा झोल आने की संभावना होती है। जो पतले लोग हैं ना उनके झोल नहीं आती है। तो अगर आपको लग रहा है कि इसमें झोल आ रही है तो देखिए आपको थोड़ा कटिंग भी करना पड़ेगा बाजू को निकाल के। यहाँ पे जब हम ब्लाउज बनाते हैं थोड़ी मेहनत तो करनी है। अब देखिए यहाँ पे जैसे ये हमारा आगे का पल्लर है तो इसको हमें ध्यान रखना है कि ये हमें आगे के पल्लर में ही इसको ऐसे करके जोड़ना है इस तरीके से। हाँ, अगर आप इसको पीछे की साइड जोड़ देंगे, जो ये पीछे का पल्लर है, तो फिर थोड़ा खिंचा खिंचा सा हो जाएगा। पहनेंगे ना तो ये यहाँ पे अगर आप पीछे की साइड इसको जोड़ते हैं गलती से तो फिर टाइट हो जाएगा आपका ब्लाउज, पीछे की साइड से खिंचा खिंचा रहेगा। तो इसलिए मैं नए लोग हैं ना उनको मैं बताती नहीं हूँ कि आपको यहाँ पे कटिंग करना है। तो देखिए मैंने आपको बाजू की कटिंग भी बता दी और आरोमल के बारे में भी बता दिया है और बाजू के बारे में भी बता दिया है। अगर आपको कुछ और भी डाउट हो तो आप प्लीज मुझे कमेंट करके दोबारा से बताएं, कोशिश करूंगी मैं और आपको अच्छे से समझाने की। तो वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और जो नए लोग हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे क्या आने वाली जो नई वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।